दोस्तों नमस्ते।
नमस्ते सर।
आज हम लोग अपने होपकास्ट में काशी हिंदू विश्वविद्यालय बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के faculty of social science department of economics के थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं दिव्यांशु। और दिव्यांशु ने अपने हायर एजुकेशन के लिए ग्रेजुएशन यहाँ से कंप्लीट हो रहा है, पोस्ट ग्रेजुएशन कहाँ से करें, कैसे करें और किस किस सब्जेक्ट में इनकी एलिजिबिलिटी बन सकती है, काफ़ी परेशान थे, काफ़ी दिनों से बातचीत चल रही थी हम लोगों की।
नमस्कार।
फाइनली इन्होंने यूके को चूज़ किया और इनका जो जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है वो तो मास्टर इन इकोनॉमिक्स ही है। सेकंड जो इनका ऑप्शन है वो एमबीए है। तो दिव्यांशु, आप बताइए होप कंसल्टिंग के साथ आपकी जर्नी कैसी रही और कितने हैसल फ्री आपको काउंसलिंग मिला और आप कितने satisfied हो पाए?
मैं दिव्यांशु त्रिपाठी काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र से छात्र हूँ, मैं तृतीय वर्ष में हूँ। मैं आगे की पढ़ाई जो है इकोनॉमिक्स में मैं सोच रहा हूँ कि जो हमारा करियर बने हैं, इसलिए मैंने जो है सोच रहा हूँ कि विदेश से पढ़ाई की जाए। इसके लिए मैंने बहुत जगह जो कंसल्टेंट होते हैं वहाँ पे जो है बातचीत की है। मैं Lucknow में भी बातचीत किया, Delhi में भी बातचीत किया। फिर मैं मैंने सोचा जब मैं बनारस में ही पढ़ ही रहा हूँ तो बनारस के आसपास के देखे जाए जो है, तो मैं यहाँ पर आया, आपसे बातचीत की और बातचीत काफ़ी अच्छी रही। मैंने यूके को चुना भी है जो है पढ़ाई के लिए। और बाबा विश्वनाथ की नगरी में आने के पे जो है एक सुकून मिलता है। जो हमारी समस्याएं थी अलग अलग यहाँ जाने में, जाने का खर्च लगता उसका लगता, मैं यहीं पास में है, सारी जो है बातचीत हो रही है और सब कुछ अच्छा है। आगे जो है यूके में पढ़ाई के लिए आपके माध्यम से वहाँ पे एडमिशन लेंगे। बाकी जो कॉस्ट है एडमिशन का वो भी ठीक ही है, जितना अफोर्ड कर सकते हैं।
नहीं, आपने यूके ही क्यों चूज़ किया? आपके पास तो बहुत सारे ऑप्शंस थे, इंडिया भी था, आप ऐसे बीएचयू में पढ़ भी रहे थे, यहाँ से भी आप मास्टर कर सकते थे, विदेश क्यों चूज़ किया?
विदेश को इसलिए चूज किया क्योंकि इंडिया में बहुत सारे लोग मास्टर्स कर रहे हैं, लेकिन जो जॉब का स्कोप है काफ़ी कम है यहाँ पर, क्योंकि इसका कारण है पॉपुलेशन है और गवर्नमेंट के पास उतना बजट नहीं है जिससे जो है सबको नौकरी दे सके। इसलिए जो है यूके इसलिए मैंने चूज़ किया कि मैं जो है फॉरेन में जाऊंगा, वहाँ पे सेटल हो जाऊंगा, वहाँ पे जो है किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर के रूप में पढ़ाऊँगा, भारत के नॉलेज को वहाँ पे दूंगा, वहाँ पे भी अपने जो है देश के बारे में, कल्चर के, सब चीज़ के बारे में।
नहीं, ये बात सही है, विदेश में पढ़ना आ, कई लोगों के लिए लगता है कि काफ़ी एक्सपेंसिव है, काफ़ी महंगा है, वहाँ पे वो नहीं पढ़ पाएंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि विदेश में पढ़ना इतना आसान है और इतने सस्ते हैं कि उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होने की वजह से काफ़ी लोग परेशान रहते हैं। करोड़ों रुपए लगेंगे मेरे मास्टर्स में, पचास लाख रुपए लग सकते हैं मेरे मास्टर डिग्री करने में, अलग अलग कॉलेज अलग अलग कंट्री पे। लेकिन वहाँ पे नहीं है। वहाँ पे क्या है कि आप जब पढ़ाई करते हैं तो वहाँ पे आपको काम करने के लिए गवर्नमेंट परमिट करती है।
और वो जितने घंटे आप वहाँ पे काम कर लेते हैं, उस काम के बदौलत आपको जो पैसे मिलते हैं, उस पैसे से आपका एकोमोडेशन से लेके आपका जो सेमेस्टर फ़ी होता है, आप वो भी दे सकते हैं। तो इसलिए विदेश हमेशा लोगों को, खास करके जो नॉन मेडिको बच्चे हैं, जो मास्टर एम एस करना चाहते हैं आईटी में, इकोनॉमिक्स में, साइंस में, अलग अलग स्ट्रीम में, उनके लिए विदेश में आपका काफ़ी अपॉर्चुनिटी है। पी आर भी ले सकते हैं। वहाँ पे रहने के लिए जो रहते हैं वहाँ पे परमानेंट रेसिडेंशियल परमिट बोलते हैं, वो भी आप ले सकते हैं वहाँ पे। वहाँ पे आप अपनी जितनी आपकी काबिलियत है, जितनी आपकी कैपेसिटी है, उस हिसाब से आप वहाँ पे जॉब भी ढूंढ सकते हैं। तो आपने यूके चुन चूज चूज किया और आपने एक चीज़ बहुत बढ़िया बताया कि हम जब यूके में जाएंगे तो सिर्फ पढ़ाई नहीं करेंगे, हम अपनी कल्चर, हम अपनी एजुकेशन सिस्टम जो है, इंडियन एजुकेशन, जो भारतीय एजुकेशन सिस्टम, उसको वहाँ के लोगों के बीच में एक्सचेंज भी करेंगे।
जी।
और आपकी इच्छाएं क्या है, वहाँ पे एडमिशन आपके हो जा रहे हैं, आप कुछ दिन बाद यहाँ के मार्कशीट आपको हाथ में आएगा फाइनल ईयर का, आप जाएंगे भी, और आपके मन में क्या चल रहा है?
जैसा कि अभी आपने बताया कि जो है जैसा स्टूडेंट को लगता है जो यहाँ पे पढ़ते हैं, कोई जे एन यू जाएगा, कोई डी यू जाएगा, उन सबको विदेश नहीं जाने का एक रीज़न होता है कि फ़ीस। और आपकी जो मैं फ़ीस स्ट्रक्चर देखा अलग अलग जो है कंट्री के, तो मुझे लगा कि मैं कहीं भी पढ़ाई कर सकता हूँ, साथ में वहाँ पे जॉब भी कर सकता हूँ, हमारी सेमेस्टर फ़ी जो है उसके थ्रू जो है पेमेंट हो जाएगा। और मैं तो सबको कहूँगा कि एक ऑप्शन है जो है फ़ॉरेन में पढ़ाई करने का, तो आप जो है उसको चूज़ कीजिए, वहाँ पे जाइए और इंडिया के कल्चर को जो है वहाँ पे लोगों के साथ एक्सचेंज करिए।
अच्छा, ये अगर आपसे बोला जाए कि जो काउंसलिंग आपको मिला, जैसे आपने फाइनलाइज किया, तो आप अपने दोस्तों के लिए या आपके आसपास जो स्टूडेंट्स ऐसे सर्च कर रहे हैं कि मुझे भी विदेश में जाना चाहिए, उनके पास तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पा रहा है, तो आप Hope Consultants के बारे में उन बच्चों से क्या बोलना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं कहूँगा कि जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ रहे हैं, एक बार यहाँ पे ज़रूर आएँ और बातचीत करें आपसे, जो है सारी चीज़ों को समझें, फिर ज़रूर मुझे मतलब पूरा विश्वास है कि वो भी फ़ॉरेन में पढ़ाई करना ही चाहेंगे।
तो ये दिव्यांशु थे जिन्होंने यूके को पसंद किया है और यूके में अपना मास्टर इन इकोनॉमिक्स के लिए जो इनका पहला प्रायोरिटी है उसमें एडमिशन लेना चाह रहे हैं और इनके प्रोसेस शुरू भी हो गई है। और हम लोग, मैं बता दूं कि Hope Consultants विदेश में पढ़ने वाले बच्चों को परामर्श देती है और उनके क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं एडमिशन से लेके एकोमोडेशन तक में, उसके पूरी पूरी तरह से बच्चों के बारे में बताया जाता है।
हम लोग मेडिकल से लेके non medical, engineering, IT, MBA, fashion technology, food technology, agriculture, fisheries, तमाम तरह के जो कोर्सेज हैं विदेश में, अलग अलग देशों में, आ, उसके बारे में हम लोग परामर्श देते हैं। और ये पिछले 19 साल से हम लोग देते आ रहे हैं। और कोशिश ये रहती है कि जब भी कोई बच्चा या पेरेंट्स हमारे पास आए तो उनकी ज़रूरतें क्या है, उनके ज़रूरतों के हिसाब से उनको काउंसलिंग दी जाए। क्योंकि समस्या क्या है इस देश में कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको कुछ भी पता नहीं है, लेकिन वो काउंसलिंग कर रहे हैं और बच्चे उससे फंस जा रहे हैं। और इन चीज़ों से पेरेंट्स को और बच्चों को बचाया जा सके तो हमारा होप कंसल्टेंट का ये सबसे महत्वपूर्ण भूमिका ये रहता है कि बच्चे के पैसे के साथ साथ उसके करियर को कैसे जस्टिफाई किया जाए और उसको कैसे अच्छे कॉलेज, अच्छे कंट्री में उसके सब्जेक्ट, उसके एलिजिबिलिटी के हिसाब से दिया जाए। इसमें हम लोग कोशिश करते हैं कि हर बच्चा, हर पेरेंट्स हमारे काउंसलिंग से खुश रहे। दिव्यांशु, आप आए, बहुत बहुत शुक्रिया और आपके आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।